यह first question है, इस question के अंदर आप देखो क्या बूला गया है, इस type के question आपको part B में मिल सकते हैं, और यहाँ पे आप देखोगे, आपको यहाँ लिखा है कि एक linear DNA है, and the number of base pairs are 100, 100 base pair है, DNA is linear, and 30% are guanine, यहाँ पे number of hydrogen bonds पूछें, hydrogen bonds होते हैं, जो number of nucleotides हैं, उनके बीच फॉर्म होते हैं, यानि दो अगर strands है DNA के, यहाँ पे कुछ nucleotides का sequence है, और यहाँ पे भी nucleotides का sequence है, तो इनके बीच में, जो bonds बनेंगे, वो bonds होते हैं, hydrogen bonds, and the number of hydrogen bonds between A and TR2, and between G and CR3, तो आपको number of hydrogen bonds भी निकालने हैं, number of phosphodiester bonds भी निकालने हैं, और 30% guanine आपको given है, कि 30% of the bases constitutes guanine, G होता है, अब इस type के questions को किस तरीके से करेंगे, तो इसका तरीका मैं आपको बता दू, सबसे पहली चीज, आपको हमेशा यह पता होना चाहिए, कि G, the number of G molecules, G nucleotides, is always equal to the number of C, G, G जितना होगा, उतना ही C होगा, जितना A होगा, उतना ही T होगा, तो अगर 30% is G, then C will also be 30%, ठीक है, 30-30 कितना होगया, 60%, तो 60% is the content of G and C, बोथ, इतना clear सबको? Yes, ma'am, yes ma'am. Okay, तो हमें यह पता चल गया, कि G and C, जो है, वो कितना है, हाम, बोलो, कौन पूछ रहे हैं? कुछ पूछ रहे हो, या ऐसे? Okay, तो आगे देखते हैं, तो G plus C is 60% and total amount is always 100%, so if we want to calculate the number of A and T, then हमें पता होगा, कि A plus T is equal to 100-60, हाँ, second होगा इस cancer, तो A plus T जो होगा, वो 100-60 होगा, तो इधर से हम निकाल सकते हैं, कि A plus T is equal to 40% and A, क्योंकि T के equal है, so हम इसे 2A लिख सकते हैं, 40%, A is equal to 40 by 2, यानि 20%, जब आपको यह चीज clear हो जाएगी, कि किस सरीके से आपको क्या निकालना है, तो आप directly पता लगा लोगे, if 30% is G, then 30% would be C, और 30, 30, 60 हो गया, और 60 को 100 मैंसे minus कर दो, 40 आगया, and that 40 is the cumulative, या sum of A and T, तो A या T की value हो जाएगी 20%, यह directly आप निकाल लोगे, जब आपको यह चीजें solve करना आजाएगी, तो इसे solve करने की asset जरूरत नहीं पड़ती, जितना मैंने आपको बताया, इतना लंबा, आप directly निकाल सकते हो, next, अब आपको, क्या बोल रखा है, 100 base pairs हैं, 100 base pairs, 100 base pair का मतलब है, कि there are 100 into 2 bases, यानि 200 bases, base pair हैं, और 1 pair में 2 होंगे, bases, तो bases निकालने के लिए हम उसे 2 से multiply कर देंगे, so there are 200 bases, now, we know that the phosphodiester bonds in a linear DNA can be calculated by the formula, number of bases minus 2, अभी बताया था, linear DNA के अंदर, number of bases minus 2 formula हम apply करते हैं, अब number of bases यहां कितने हैं, हमारे पास 200, तो number of phosphodiester bond कितने हो जाएंगे, 200 minus 2, यानि 198, अब 198 value सिर्फ 2 में ही दे रखी हैं, तो directly आप 2 mark कर दोगे, अगर आप number of hydrogen bonds भी निकालना चाहते हो, देखना चाहते हो कि किस तरीके से निकाले जाते हैं, तो उसको निकालने का जो तरीका होता है, वो यह होता है, इसे मैं एक बार रब करूँ, फिर मैं आपको बताते हो, तो number of hydrogen bonds, G और C के बीच में 3 hydrogen bonds होते हैं, A और T के बीच में 2 hydrogen bonds होते हैं, तो हमने निकाल लिया कि 30% जो है, वो ग्यानीन है, यानि 30% of 200 ग्यानीन है, क्यालकुलेट करोगे, आ जाएगा 60, 60 nucleotides out of 200 bases are ग्यानीन, तो C भी आ गया 60, 60-60, तो 60-60 हो गया 120, यानि G प्लस C is 120, नाओ वी हैब तो क्यालकुलेट A प्लस T, A प्लस T क्या होगा, total number of bases, जो आये थे अभी 200, minus G प्लस C की value, 120, तो A प्लस T जो आएगा, हो आएगा, कितना आएगा, 80, तो यानि A की value हो गई 40, सिमिलरली T की value भी हो गई 40, तो ये आपको यहाँ पता चल गया, अब इसके बाद आप और क्या देख सकते हो, इसके बाद आप ये देखोगे, कि number of hydrogen bonds बताए, तो A और T के बीच में बनते हैं, दो hydrogen bonds, तो 40 अगर A हैं, तो hydrogen bonds A और T के बीच में कितने हुए? 80, इंटू 2 कर देंगे, क्योंकि दो hydrogen bonds थे उनके बीच में, सिमिलरली, अगर G और C के बीच में निकालें, तो 3 होते हैं, अगर कुछ नहीं समझ आ रहा है, तो end में पूछना, अभी बीच में नहीं बोलो, फिर वो हो जाएगा, समझ नहीं आएगा, किसी को भी नहीं समझ आएगा, तो G और C के बीच में, 3 hydrogen bonds होते हैं, और G कितना है? G हमारा निकला था 60, तो hydrogen bonds between G and C कितने हो जाएंगे? 60 into 3 यानि 180, तो 180 plus 80 एड़ कर दोगे, आपके total number of hydrogen bonds निकल जाएंगे, जो की हो जाएंगे 260, तो ये चीज confirm हो गई, answer 2 होगा, इतना बड़ा solve नहीं करना पड़ता, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए मैंने solve किया है, आप इसे mind में भी solve करके, easily जल्दी से answer निकाल सकते हो, अब बताओ किसको क्या doubt है, इस पूरे question को समझने के लिए, मैं मैं आप मेको बाद में पूरे recording सा एंड करना, क्योंकि मैं कुछ शूरू से एकुछ पता नहीं लागा, हाँ, हाँ, ठीक है, आपके साथ में शेयर कर दूँगी, अंकुष, समझ आया? मैं, यहाँ, ओके, अरिंदम? हाँ, मैं, समझ मेल आए, ओके, धुरूवी? हाँ, मैं, समझ मेल आगया, ठीक है, खर्ष, जितेश, जोती, clear? यहाँ, मैं, मुझे भी recording send कीजिए, ओके, ठीक है, प्राची, मैं YouTube पे upload करूँगी, तो वहाँ से आप देख लेना, ठीक है, मैं आपके link शेयर कर दूँगी, आप सबके साथ, और बाकी सबको, Manisha, आपको भी clear है, Monu, Nisha, Varsha, जिसको भी doubt हो, कहीं भी, तो वह please पूछ लिया करो, क्योंकि individually मैं हर किसी से नहीं पूछ सकती हूँ, उसी में time निकल जाएगा, वरना हमारा एक घंटा, तो यह है second question, अब second question जो है, यह question देखो, और इसके basis पे बताओ, यह directly solve हो जाएगा, How many phosphodized bonds are present in this sequence of nucleotides? यह आ रहा है, मैं हम 7 आएगे, क्योंकि phosphodized bond होगा, एक AT के बीच में, एक TT के बीच में, फिर एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, calculate कर लोगे, calculate अगर ऐसे manually करना तो भी कर सकते हो, या फिर क्या करोगे, total number of basis, जितने हैं, minus 2, तो total number of basis कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, minus 2 यहाँ नहीं करेंगे, किसलिए, क्योंकि यह single stranded है, इसलिए number of basis, minus 1 करेंगे, और answer आपका आएगा 7, तो या तो formula अप्लाए करके कर सकते हो, या फिर directly count करके कर सकते हो, क्योंकि 2 nucleotides के बीच में, एक फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होगा, clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, next is this question, a linear double-stranded DNA, यह रहाँ, a linear double-stranded DNA, has 1.8 into 10 to the power 4, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, अब number of basis निकालने हैं, क्या आएगा इसका answer? Third option. Third. Third. किसी और का कोई और answer आ रहा है? No, ma'am. Third या. Third या आएगा. किसलिए है? क्योंकि हम minus करते थे to calculate the number of phosphodized bonds, अब plus कर देंगे to calculate the number of basis, तो number of phosphodized bonds plus 2 हो जाएगा, तो यह इसकी value आएगी. तो इसका third answer है. Next question. If 2500 phosphodized bonds are found in DNA of bacteria, bacteria, then how many base pairs are present in it? calculate करके बताओ क्या answer? Fourth होगा, ma'am. Fourth. Ma'am. Two, five, double, zero. Ma'am. Fourth, ma'am. Fourth. Dekhो, fourth कैसे होगा? Yes, ma'am. Fourth नहीं हो सकता है. Option two. Yes. इसका answer है, option two. Two, five, zero. Pear, pear, पुछा है, ma'am. Pear, पुछा है. Bacteria है, तो number of bases would be equal to the number of phosphodized bonds, यानि 25,00 ही आएंगे number of bases. But we have to find out the number of base pairs. तो divided by two. 25,00 by 2 कर देंगे, तो one, two, five, zero. इसका answer आएगा. तो question देखा करो एक बार. अब इसका बताओ. In an eukaryotic mRNA molecule, 2.4 million bases are present. नमबर of phosphodized bond and number of hydrogen bond निकालना है. I am third wala. तो कि मैं single stranded है, तो hydrogen bonds प्रेजेंट ही नहीं होगे. Yes. तो इसका answer है third. क्योंकि single stranded है, MRNA की बात करने हैं, और mRNA is always single stranded. और अगर single stranded है, तो hydrogen bond zero हो जाएगा. पीछे वाली value zero, सिर्फ इसी में आ रही है, तो third is the answer. और single stranded है, तो number of phosphodized bonds भी निकलेंगे, 2.4 million minus 1 करके, तो third is the answer आ गया. Next, we have this question. बताओ. Fourth. Fourth, ma'am. Fourth. Okay. Any other answer? Manishah, आप देख रहे हो, सुन रहे हो? I'm option one. क्या करना है? Last question देखना है, दुआरा को. Last, मैं भी दिखाती हूँ आपको, इसका answer. Second. Manishah, आप भी सुन रहे हो? मैं. 2.3 to 10 is to 6. इसका answer fourth आएगा. इसका answer fourth आएगा. किसलिए? Number of base pairs given है. तो इसको 2 से multiply कर दोगे. और 2 की multiplication फिर किस से होगी? इस value से. So, 9.2. So, number of phosphodized bonds are always equal to the number of bases in the bacteria. तो कि वहाँ circular DNA है?